एक चमच लेते ही तीन गुना तेजी से वजन घटने लगेगा हेलो फ्रेंस मैं हो निश्या दोस्तो जैसे हम सभी जानते हैं कि गर्मी का मौसम वजन घटाने के लिए सबसे अच्छा होता है क्योंकि इस मौसम में बहुत तेजी से हमारा वजन घटता है आज जो मैं आपको उपाई बताने जा रही हूँ इसका इस्तमाल अगर आप लगातार एक हफ़ते तक करते हैं तो आप बहुत असानी से 8-9 kg वजन घटा सकते हैं इस उपाई के साथ आपको एक विशेस बात का ध्यान भी रखना है जो तेजी से वजन घटाने में आपकी बहुत हेल्प करेगा तो चलिए देखते हैं कि इस नुस्के को कैसे बनाना है और इस्तमाल करना है इसके लिए आपको लेना है सबसे पहले कोरियंडर लीफ यानि की धनिया का पत्ता और इसे अच्छे से क्लीन करके आपको छोटे छोटे टुकरों में काट लेना है और इसका मिक्सी में पेस्ट बना लेना है फ्रेंस इसमें भारी मात्रा में एंटी आक्सिदेंट और बहुत सारे निट्रेशन होते हैं तो हमारे बॉडी के मेटाबॉलिजम को ये बूस्ट करता है जिससे हमारे बॉडी में जमा फैट बहुत तेजी से पिघलने लगता है और हमारा वजन जो है वो तेजी से कम होने लगता है उसके बाद आपको लेना है एक गलस हलका गरम पानी ध्यान रहे बहुत जादा गरम नहीं होना चाहिए उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था वो आप इसमें डाल लीजिए उसके बाद आपको आधा नीबू करस इसमें डालना है फ्रेंस नीबू करस हमारे बॉडी के लिए क्लिंजर की तरह काम करता है यह हमारे डाइजेशन को भी इंप्रूफ करता है और हमारे बॉडी से एक्स्ट्रा फैट को बहुत तेजी से बर्न करता है अब आपको इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंस आगे बढ़ने से पहले प्लीज आप मेरे चैनल को जुरूर सस्क्राइब कर लीजे साथ में बैल आइकनों क्लिक करना बिलकुल ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बहुँच सके इस ड्रिंक को आपको सुबा खाली पेट लेना है और इसके सेवन करने के बाद आदे घंडे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है इन आदे घंटों में आप चाहें तो कोई भी हलका फुल का एक्सरसाइज या फिर योगा या फिर आप वाकिंग करते हैं तो आप ये कर सकते हैं एक विशेज बात का ध्यान आपको ये देना है कि इस दोरान आपको किसी भी तरह के मीठे चीज का सेवन बिलकुल भी नहीं करना है फ्रेंस अगर आप लगातार एक हफते तक ये परियोग करते हैं तो आप बहुत असानी से 8-9 केजी तक वजन घटा सकते हैं एंटी कैंसल पोपर्टीज होने के साथ ये आपके बालो और आपके स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो फ्रेंस आपको आज के जानकारी कैसी लगी प्लीज कमेंट्स करके जुरू बताईएगा साथ में इसको शेयर और लाइक करना बिलकुल न भूले